सभी के लिए good morning. Naveen Subodh school की ऑनलाइन क्लास के प्लेटफॉर्म पे सभी बच्चों का स्वागत है। देखो बच्चों, कल हम लोग चल रहे थे भ्रूण पोष के भ्रूण पोष के बारे में। भ्रूण पोष या इसको बोलते हैं एंडोस्पर्म। ठीक है, यहाँ एक बात ध्यान रखना, भ्रूणपोष जो होता है ना, भ्रूणपोष हमने देखा था कि जब पराग नलिका पराग नलिका जब भ्रूणकोश में प्रवेश कर जाती है, प्रवेश कर गई, ठीक है, उसके बाद में दोनों नरयुग्मक केंद्रकों को कहाँ छोड़ देगी वो, भ्रूणकोश के अंदर, ठीक। और भ्रूणकोश के अंदर क्या होता है, एक ध्रुवीय कोशिका होती है। अब इस ध्रुवीय कोशिका के अंदर दो केंद्रक होते हैं। तो प्रथम नरयुग्मक केंद्रक जो होता है, प्रथम नरयुग्मक केंद्रक, ये प्रथम नरयुग्मक केंद्रक किसके साथ में, ध्रुवीय केंद्रक के साथ में। ध्रुवीय केंद्रक जो होता है ये N प्लस एन के रूप में होता है, दो अगुणित केंद्रक होते हैं, इसके साथ में मिलके एक त्रिगुणित केंद्रक का निर्माण करता है, जिसको हम प्राथमिक भ्रूणपोष केंद्रक के नाम से जानते हैं। ठीक है, एक त्रिगुणित केंद्रक का निर्माण हुआ है। इसी त्रिगुणित केंद्रक को एंजियोस्पर्म के अंदर हम लोग किसके नाम से जानते हैं, भ्रूण, प्राथमिक भ्रूणपोष केंद्रक के नाम से। अभी तक तो ये क्या था, भ्रूण कोश पढ़ रहे थे हम लोग, कोश, और अब हम लोग पढ़ेंगे क्या, भ्रूण पोष। ठीक है, ये ध्यान रखना। तो ये क्वेश्चन है ना, एक बार बोर्ड में पूछा गया था एक नंबर का, राजस्थान बोर्ड के अंदर, कि भ्रूण पोष की, कोश नहीं पूछा था, भ्रूण पोष की सूत्र गुणता कितनी होती है, तो उसकी सूत्र गुणता ध्यान रखना थ्री एन होती है। लेकिन बाय चांस यदि पूछ ले कि भ्रूण कोश की सूत्र गुणता कितनी होती है, तो इसकी सूत्र गुणता कितनी होगी, एन होगी, मतलब अगुणित होगी। ये भ्रूण कोश जो होगा वो अगुणित होगा और भ्रूण पोष जो होगा वो त्रिगुणित होगा। ठीक है, अच्छा, अब इसमें ना एक चीज आप लोग ध्यान रखना कि कोई भी भ्रूण कोश हो, कोई भी भ्रूण पोष, इस भ्रूण पोष की सूत्र गुणता का जो निर्धारण होगा, भ्रूण पोष की सूत्र गुणता का निर्धारण जो होता है ये इसमें पाए जाने वाले जो ध्रुवीय केंद्रक होते हैं इन पे निर्धारित होता है। भ्रूण पोष की सूत्र गुणता का निर्धारण भ्रूण कोश के अंदर पाए जाने वाले ध्रुवीय केंद्रक जो होते हैं इन पर निर्धारित करता है। ठीक है, जैसे पेपेरो, पेपेरोमोनिया एक पादप है, पेपेरोमिया नाम का। इस पादप के अंदर क्या होता है, जो भ्रूण कोश होता है ना, इस भ्रूण कोश की जो ध्रुवीय या द्वितीय कोशिका होती है, यहाँ पे आठ केंद्रक होते हैं, इसके अंदर आठ ध्रुवीय केंद्रक होंगे।
आठ ध्रुवीय केंद्रक। तो इसकी सूत्र गुणता क्या होगी? पेपेरोमिया पादप जो है इसके अंदर आपको बता दिया कि भ्रूण कोश के अंदर आठ ध्रुवीय केंद्रक होंगे, तो इसकी सूत्र गुणता जो होगी वो नाइन एन होगी। नाइन एन कैसे? क्योंकि आठ तो ध्रुवीय केंद्रक हुए और एक क्या मिल जाएगा इनसे, नर युग्मक केंद्रक मिल जाएगा, एक नर युग्मक केंद्रक। तो नर युग्मक केंद्रक एक और आठ कौन से हो गए, ध्रुवीय केंद्रक। तो इसकी सूत्र गुणता कितनी होगी, नौ होगी या नौ एन होगी। तो ये एक चीज आपको बस ध्यान रखनी है कि कोई भी भ्रूणपोष हो, कोई भी भ्रूणपोष, उस भ्रूणपोष की सूत्र गुणता हमेशा उसके ध्रुवीय केंद्रकों की संख्या जो होती है उससे एक ज्यादा होगी बस, ठीक है। इसके बाद में अगला क्वेश्चन आता है, अगला पॉइंट आता है भ्रूणपोष के प्रकार। भ्रूणपोष के कल हमने तीन प्रकार देखे थे, उनको एक बार शॉर्ट में एक मिनट में रिवाइज कर रहे हैं कौन कौन से प्रकार थे। पहला था मुक्त केंद्रकीय, मुक्त केंद्रकीय। देखो मुक्त केंद्रकीय, इसका एग्जाम्पल बताया था नारियल का पानी, कच्चे नारियल का जो पानी होता है वो नारियल का पानी। इनमें क्या होगा, भ्रूण कोश के, देखो भ्रूण कोश के अंदर एक त्रिगुणित केंद्रक का निर्माण हुआ है। ये त्रिगुणित केंद्रक क्या करेगा, स्वतंत्र विभाजन, और कई सारे त्रिगुणित केंद्रकों का निर्माण कर लेगा। ये स्वतंत्र अवस्था में पाए जाते हैं और इनके बीच में भित्तियां नहीं मिलती हैं, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, मुक्त केंद्रकीय। सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है नारियल का पानी, ठीक है। दूसरा हमने पढ़ा था सेलुलर या कोशिकीय भ्रूणपोष। कोशिकीय, कोशिकीय भ्रूणपोष जो है इसके अंदर क्या होता है, जब केंद्रक एक त्रिगुणित केंद्रक से कई केंद्रकों का निर्माण होगा तो इनके बीच में क्या बन जाती हैं, पट्टिकाएं बन जाती हैं, मतलब भित्तियों का निर्माण हो जाएगा। और भित्तियां बनने से केंद्रक किसमें बदलेगा, फिर कोशिकाओं के रूप में बदल जाएगा या कोशिकाओं के अंदर आ जाएगा। तो ये कोशिकीय भ्रूणपोष। और तीसरा है माध्यमिक या होलोबियल, ये बताया था माध्यमिक या होलोबियल। इसमें क्या होगा, दो प्रकार की कोशिकाएं, दो प्रकार के केंद्रक बन गए, बड़ा और छोटा। बीजांड द्वार की ओर बड़ा केंद्रक और निवाक की ओर छोटा केंद्रक, इनके बीच में क्या बनेगा, सेप्टम बनेगा। अब ये केंद्रक जो हैं वो विभाजित हो जाएंगे और परिधि की ओर चले जाते हैं, परिधि की ओर। ऐसे ही निवाक की ओर ये छोटे केंद्रक यहाँ परिधि की ओर जमा हो जाएंगे, ठीक है। और यहाँ अग्रभाग पे, यहाँ पे भ्रूण जो है वो चूषकांग के रूप में यहाँ विकसित हो जाएंगे। तो ये तीन प्रकार के भ्रूणकोश कल बताए थे। इसके बाद में अगला पॉइंट आता है हमारा इसी के अंदर कि हम लोगों ने स्टार्टिंग जब की थी तो सबसे पहले हमने देखा था युग्मकों का निर्माण, फिर हमने देखा था परागण, परागण के बाद में, परागण के बाद में फिर देखी थी निषेचन की घटना, और निषेचन में हमने देखा था, निषेचन के अंदर पराग नलिका की वृद्धि देखी थी, उसका अंकुरण देखा था, फिर बीजांड में प्रवेश, फिर भ्रूणकोश के अंदर प्रवेश, और उसके बाद में मुख्य जो देखा था वो देखा था दोहरा निषेचन, दोहरा निषेचन। और दोहरा निषेचन के अंदर भी हमने द्विसंलयन की क्रिया और त्रिसंलयन की क्रिया ये देखी थी, द्विसंलयन और त्रिसंलयन की क्रिया देखी थी, ठीक है। अब देखो भ्रूण कोश के आपकी एनसीईआरटी जो है बुक के अकॉर्डिंग, एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग तीन प्रकार होते हैं भ्रूण कोश के। कौन कौन से अभी बताए थे? मुक्त केंद्रकीय, कोशिकीय और माध्यमिक, ये तीन प्रकार है। और ये ही आपको पीडीएफ में मिलेंगे और बुक के अंदर भी ये तीन है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि किसी एग्जाम में, ठीक है, आगे टेन प्लस टू के एग्जाम में इनके कुछ विशिष्ट प्रकार और पूछे जाते हैं, ठीक है। विशिष्ट प्रकार भ्रूण कोश के, यदि आप नोट करना चाहें तो इन्हें अलग से नोट कर लेना, भ्रूण कोश के विशिष्ट प्रकार, ये हेडिंग डाल लेना। ये देखो भ्रूण कोश के विशिष्ट प्रकार, इनको यदि आप लोग याद करना चाहो तो अलग से याद कर लेना, अदरवाइज ये आपके फिलहाल ट्वेल्थ क्लास के लेवल पे जब एनसीईआरटी या राजस्थान बोर्ड के लेवल पे नहीं है, आगे जो पढ़ना चाहे वो पढ़ लेना। एक आता है mosaic, mosaic type. Mosaic type जो है ना, ये किसके अंदर पाई जाती है? मक्का के अंदर पाई जाती है। इस प्रकार के भ्रूणपोष जो होते हैं वो मक्का के अंदर पाए जाते हैं, ठीक है। ये मक्का के अंदर पाए जाते हैं और ये कैसे होते हैं? गहरे और हल्के रंग के, इनके ध्यान रखना, गहरे और हल्के रंग के धब्बे युक्त होते हैं, ठीक है। मोज़ेक प्रकार का जो भ्रूणपोष होता है ये मक्का के अंदर होते हैं, गहरे और हल्के रंग के धब्बे युक्त होते हैं। दूसरी बात, दूसरा आता है रूमिनेंट।
रूमिनेंट टाइप, रूमिनेंट प्रकार का जो भ्रूणपोष होता है ना, ये भ्रूणपोष झुर्रीदार होते हैं, इनके ध्यान रखना, झुर्रीदार होंगे, संकुचित होंगे ये भ्रूणपोष जो हैं, ठीक है। और आवृत बीजी पादप जो होते हैं ना, जितने भी आवृत बीजी, आवृत बीजी पादपों के लगभग 280 कुल हैं वनस्पति जगत के अंदर। आवृत बीजी पादपों के 280 कुल होते हैं। उन 280 कुलों में से 32 कुल ऐसे होते हैं जिनके अंदर रूमिनेंट प्रकार का भ्रूणपोष पाया जाता है। ये आपके पीडीएफ में नहीं मिलेगा आपके लिए, आपके नोट्स में नहीं है, नोट्स में तो आपके केवल तीन ही हैं और आपको ट्वेल्थ लेवल पे केवल तीन ही याद रखने हैं। लेकिन ये क्या है, कई बार कई एग्जाम में पूछे गए हैं, जो कंपटीशन वाले एग्जाम है ना, नीट से मतलब नहीं, कई सारे एग्जाम है उनमें पूछे गए हैं। तो इसलिए आपको बता दिए कि दो प्रकार और होते हैं, मोइजेक और रूमिनेंट प्रकार होते हैं। सिंपल है ये। मोइजेक कैसे होंगे, जिसमें गहरे और हल्के रंग के धब्बे होंगे, ठीक है। और रूमिनेंट प्रकार जो होता है ये कैसे होते हैं, झुर्रीदार होते हैं। और आवृत बीजी पादपों के 32 कुल जो होते हैं, 32 फैमिली जो होंगी उनके अंदर इसी प्रकार के भ्रूणपोष पाए जाएंगे, ठीक है। जैसे एक इसका एग्जाम्पल हम ले लें सामान्य तौर पे सुपारी, जो सुपारी होती है, गांठ होती है ना सुपारी की, उनके अंदर भी किस प्रकार का रूमिनेंट प्रकार का क्या पाया जाता है, भ्रूणपोष पाया जाता है। तो भ्रूणपोष के अंदर आप दो चीज अलग से ध्यान रखना। दो चीज कौन कौन सी, कि भ्रूणपोष की सूत्र गुणता जो होती है वो किस पर निर्भर करती है, ध्रुवीय केंद्रकों पर निर्भर करेगी, ठीक है, ध्रुवीय केंद्रकों पर। दूसरा, भ्रूणपोष के विशिष्ट प्रकार जो हैं उनमें दो नाम और ऐड कर लेना आप लोग अपनी नॉलेज के लिए, mosaic type plus ruminant type, दो प्रकार के होते हैं। सरल हैं ये, हल्के और गहरे धब्बे युक्त और झुर्रीदार जो होंगे, ठीक है ना। अच्छा, इसके बाद में अगला आता है, देखो दो शब्द और लेके चल रहे हैं, ये भी क्या है, कई एग्जाम भी कौन कौन से एग्जाम में ये आ रहे हैं। तो कुछ बच्चों के लिए मैंने क्या है, ध्यान से सुनना, कुछ बच्चे साथ ही साथ में आगे कंपटीशन की भी तैयारी कर रहे हैं। अब जरूरी नहीं कि वो सब नीट की ही करें, पैरामेट्रिक सॉरी पैरामेडिकल की भी है, जेएससी की भी है, बीएससी की है, ठीक है, कई सारी तैयारियां हैं। पर इसके अलावा नर्सिंग वगैरह का भी कर रहे हैं, तो उनके लिए लघु बीजाणु जनन इस चैप्टर में धीरे धीरे हम लोग क्लियर करते जा रहे हैं। तो लघु बीजाणु जनन का बताया था कि उसमें से जितने भी क्वेश्चन आए हैं लघु बीजाणु जनन में से, ठीक है, वो क्वेश्चन उनके लिए सेंड कर दिए हैं और उनके आंसर जो देख रहे हैं जिनके लिए मैंने दिए हैं ना, वो जल्दी से जल्दी सेंड कर दें जो भी आंसर हो। और इसका सॉल्यूशन जो है, सॉल्यूशन वीडियो इसी वीडियो के बाद में उनके लिए अवेलेबल हो जाएगी।
ठीक है, हर एक की। उसके बाद में फिर गुरु बीजाणु जनन देखेंगे, गुरु बीजाणु जनन के बाद में फिर कौन सी घटना हुई थी, फिर परागण की घटना हुई थी, तो परागण के कौन कौन से क्वेश्चन आए। तो हर एक क्वेश्चन को कौन कौन से, ना केवल नीट बल्कि अब तक के इंडिया के अंदर जितने भी एग्जाम हुए हैं टेन प्लस टू बायोलॉजी से रिलेटेड, उन सब के अंदर इनसे संबंधित कौन कौन से क्वेश्चन आ रहे हैं वो भी हम सारे के सारे सॉल्व करते हुए चल रहे हैं। ठीक है, तो ये ध्यान देना, उनमें ये क्वेश्चन है। अब दो शब्द मैं यहाँ लिख रहा हूँ, जीनिया और मेटाजीनिया, ये आपके कोर्स में नहीं है, ध्यान से सुन लेना, केवल उनके लिए है जो बच्चे आगे के लिए मेहनत करके चल रहे हैं। जीनिया, देखो जीनिया ये शब्द क्या होता है, जीनिया, जीनिया का मतलब क्या है, ये एक वैज्ञानिक थे फोंक नाम के, इन्होंने इसके बारे में बताया था और इन्होंने इसकी खोज की थी मक्का के अंदर, मक्का या जिया मेज के अंदर खोज की थी। देखो जीनिया क्या होता है, ध्यान से सुन लेना कि हम लोग जेनेटिक्स के अंदर और पढ़ेंगे, जब आपकी जेनेटिक्स आएगी ना तो वहां पे हम मेंडल के नियम पढ़ेंगे, प्लस मेंडल के नियम के हम लोग अपवाद भी पढ़ेंगे कि मेंडल के नियम के कौन-कौन से अपवाद हैं, तो उनमें भी इसी प्रकार की कंडीशन आपको देखने के लिए मिलेगी। लेकिन कुछ ऐसे अपवाद हैं जो मेंडल के नियम में फिलहाल ना होके तुम्हारे लेवल पे, अर्थात ट्वेल्थ के लेवल पे ना होके, वो आपको कंपटीशन में मिलेंगे या फिर आपको कॉलेज में मिलेंगे। ठीक है, अच्छा, तो ऐसे ही अब देखो यहाँ पे कि मैन इसने क्या किया था, फोंक नाम के वैज्ञानिक ने मक्का पे अपने प्रयोग किए थे। तो इन्होंने मक्का के दो प्रकार की जातियां ली थी, दो प्रकार की वैरायटियां ली थी। तो दो प्रकार की वैरायटी जो थी, चलो इसकी व्याख्या जो है वो मैं अगली वीडियो में कर रहा हूँ, जो आपके लिए लघु बीजाणु जनन की आएगी ना उसमें। तो ये दो शब्द ध्यान रखना, जीनिया और मेटाजीनिया। कुछ नहीं है, केवल इसमें परागकणों की प्रभाविता और फीमेल गैमेटोफाइट्स का प्रभाव है। जीनिया का मतलब परा-, प्रभावी परागकणों की प्रभाविता, ये ध्यान रखना, ठीक है। जो डोमिनेंट पोलन गेन है उनका क्या होना, डोमिनेंट होना, प्रबल परागकण जो होते हैं मेंडल के नियम के अकॉर्डिंग प्रभावी की प्रबलता होना, ये ध्यान रखो बस। वो है क्या, जीनिया। और मेटाजीनिया फीमेल गैमेटोफाइट जो होता है उसकी क्या होना, प्रभाविता होना। ये एक लाइन में इनके आंसर हैं। तो जीनिया एंड मेटाजीनिया एक समझ गए होंगे। जीनिया का मतलब होता है जो परागकण होते हैं, परागकणों में भी जो प्रभावी या प्रबल परागकण होंगे, इन प्रबल परागकणों का प्रभावी होना, ठीक है, या इनका प्रभाविता को प्रदर्शित करना। इसकी कहानी जो है ना वो अगले वीडियो में आ रही है आपके लिए, आज ही इसके बाद में उसी वीडियो को बनाएंगे और उसमें इसकी कहानी है कैसे कैसे ये प्रयोग होंगे। मेटाजीनिया, उसमें फीमेल गैमेटोफाइट जो है उसका प्रभावी होना या उसके प्रभाव को देखना, वो क्या होगा, मेटाजीनिया होगा। ठीक है, अब इसके बाद में ये तो हो गए भ्रूण कोश के बारे में। अब हम लोग अगला टॉपिक लेके चल रहे हैं। देखो कल हमने देखा था दोहरा निषेचन, ध्यान देना, दोहरा निषेचन। निषेचन के बाद में हमने देखा था कि निषेचन पश्च की घटना कौन सी होगी। भाई निषे, अब हम तो ये जानते हैं कि निषेचन जो है ना, निषेचन का मतलब होता है नर युग्मक प्लस मादा युग्मक का मिलना। ठीक है, हम तो ये जानते हैं कि नर युग्मक और मादा युग्मक का मिलना वही क्या कहलाएगा, निषेचन कहलाएगा। किंतु निषेचन के जब ये दोनों मिल जाएंगे तो इन दोनों के मिलने से पहले किसका निर्माण हो रहा है, एक त्रिगुणित संरचना का निर्माण हो रहा है, भ्रूण पोष का निर्माण हो रहा है। ध्यान से सुन लेना, युग्मनज के बनने से पहले किसका निर्माण होगा, भ्रूण पोष का निर्माण होगा। और भ्रूण पोष के बाद में, या फिर ये भी कह सकते हैं हम लोग कि भ्रूण पोष के बाद में किसका निर्माण होगा, युग्मनज का निर्माण होगा। नर युग्मक और मादा युग्मक मिलने से, ठीक है, या द्वितीय नर युग्मक केंद्रक और अंडकोशिका के मिलने से युग्मनज का निर्माण होगा। ठीक है, तो युग्मनज का निर्माण जो है वो निषेचन पश्च के बाद की घटना में आता है। फर्स्ट चैप्टर में आपको ध्यान होगा निषेचन पश्च की घटनाएं, निषेचन पश्च की घटना। तो निषेचन पश्च की जो घटना थी इसमें एक था युग्मनज निर्माण, युग्मनज का निर्माण, और दूसरा था भ्रूणोद्भव। ठीक है, या भ्रूण जनन के नाम से भी इसको जानते हैं। तो ये दो पॉइंट वहां पहले चैप्टर में हमने पढ़े थे। अब युग्मनज निर्माण की बात, इस निर्माण की बात चल रही है। तो पहला पॉइंट, अब निषेचन पश्च की घटना आ रही है। तो निषेचन पश्च की घटना में पहला आ गया है युग्मनज निर्माण। तो युग्मनज का निर्माण हमें पता चल गया कि मादा युग्मकोद्भिद जो होता है, मादा युग्मकोद्भिद में ये सहायक कोशिकाएं, ये तो क्या हो गई नष्ट, और यहाँ पे क्या रह गई अंडकोशिका। और अंडकोशिका जो होती है वो द्वितीयक नरयुग्मक केंद्र के साथ में मिलके किसका निर्माण कर लेगी, एक युग्मनज का निर्माण कर लेगी, टू एन का निर्माण कर लेगी। युग्मनज की सूत्र गुणता हमेशा द्विगुणित होती है, टू एन होती है, ध्यान रखना। तो यहाँ पे क्या हो गया, युग्मनज का निर्माण हो गया। अब ये युग्मनज जो होगा, ध्यान से सुन लेना, ध्यान से सुनना, इसी में एक चीज कि यहाँ पे तीन कोशिकाएं थी, कौन कौन सी? प्रतिमुखी कोशिकाएं, ये एंटीपोडल सेल हैं, और ये कौन से सिरे की ओर हैं? निभाग की ओर, निभागी क्षेत्र की ओर है। यहाँ पे दो सहायक कोशिकाएं थी और एक क्या होती? अंडकोशिका, ये थी ना। ये वाला जो सिरा था, ये वाला, ये कहलाता है बीजांड द्वार वाला सिरा, बीजांड द्वार वाला। और बीच में क्या था? द्वितीयक या ध्रुवीय कोशिका थी। मादा युग्मकोद्भिद में यही संरचना थी। अब जैसे ही पराग नलिका अंदर प्रवेश करी तो उसने अपने दोनों नरयुग्मक केंद्रकों को कहाँ छोड़ दिया? फीमेल गैमेटोफाइट के अंदर। ये सहायक कोशिकाएं तो क्या हो गई? नष्ट हो गई, नष्ट हो गई। ये वाला केंद्रक जो है प्रथम नरयुग्मक केंद्रक, इसने इसके साथ में मिलके किसका निर्माण कर लिया? एक त्रिगुणित संरचना का निर्माण कर लिया, एक त्रिगुणित केंद्रक का निर्माण कर लिया, ठीक, जिसको हम प्राथमिक भ्रूणपोष केंद्रक बोल रहे हैं। दूसरा, ये द्वितीयक नरयुग्मक केंद्रक जो है, इसने इस अंडकोशिका के साथ में मिलकर किसका निर्माण कर लिया? एक द्विगुणित कोशिका का निर्माण कर लिया। ये द्विगुणित कोशिका हो गई। इसको ध्यान से समझ लेना, क्योंकि अब दूसरी क्रिया आ रही है भ्रूणोद्भव वाली क्रिया। तो भ्रूणोद्भव की क्रिया तब समझ में आएगी प्रोसेसिंग, जब आपको ये जो बता रहा हूं ये समझ में आ जाएगी। अब यहां ये तो क्या है? जाइगोट, और ये क्या है? प्राइमरी एंडोस्पर्म, ठीक है। अच्छा, ये एंटीपोडल सेल जो होती है ना, ये भी निषेचन के बाद में नष्ट हो जाती हैं। तो इस पूरे के पूरे भ्रूण कोश के अंदर अब केवल और केवल दो कोशिकाएं हैं। दो कोशिका कौन सी? एक तो ये त्रिगुणित प्राथमिक भ्रूणपोष कोशिका और एक ये युग्मनज कोशिका, बस दो कोशिकाएं हैं इसके पास में। अब ये क्या करेगी? अपनी संख्या में विभा-, वो करेगी, विभाजन करेगी, समसूत्री विभाजन होगा इसमें, और इसमें भी क्या होगा? समसूत्री विभाजन होगा, दोनों की संख्या बढ़ेगी, ठीक है। इनमें किस प्रकार से विभाजन होता है, कौन-कौन से इसके प्रकार बनते हैं, वो हम लोग पहले पढ़ चुके हैं कि मुक्त केंद्रकीय है, कोशिकीय है और माध्यमिक, तीन पढ़ चुके हैं हम लोग। अब बारी किसकी है? इसकी, क्योंकि जब इस युग्मनज के अंदर, ध्यान से सुन लेना, इस युग्मनज के अंदर जब भी विभाजन होगा, ध्यान से सुनना सभी, इस वाले भाग को हम लोग प्राथमिक भ्रूणपोष केंद्रक के नाम से जान रहे थे, ठीक है। बार बार बोल रहा था कि इसको तो हम बोल रहे थे प्राथमिक भ्रूणपोष केंद्रक, ठीक है, और बार-बार इसी केंद्रक में क्या हो रहा था, विभाजन हो रहा था, ठीक है। लेकिन इसको हम लोग केंद्रक नहीं बोलेंगे, इसको हम क्या बोल रहे हैं, एक द्विगुणित कोशिका बोल रहे हैं। ये क्या है, एक कोशिका है, और वो भी कैसी है, द्विगुणित है, जिसको हम जायगोट के नाम से जानते हैं। और बार-बार आपके लिए बताया था, पिछले चैप्टर में बताया था कि जायगोट जो होती है वो सजीव सॉरी जायगोट जो होती है वो लैंगिक जनन करने वाले प्राणियों के शरीर की प्रथम कोशिका होती है। तो अब जो भी कोई नया पादप बनेगा वो इसी जायगोट से बनेगा, और जायगोट जो होता है युग्मनज, वो किसमें बदलेगा, भ्रूण में बदलेगा। जायगोट भ्रूण में बदलेगा। आपके लिए ये भी बताया था कि पिछले चैप्टर में कि मोरुला, ब्लास्टुला, गैस्टुला अवस्था आती है, तो वो मोरुला, ब्लास्टुला, गैस्टुला यहाँ नहीं आएंगी क्योंकि ये पादप के फेवर में है, ठीक है। मोरुला, गैस्टुला, ब्लास्टुला जो अवस्थाएं आती हैं वो जंतुओं के लिए आती हैं। जब हम लोग तीसरा चैप्टर पढ़ेंगे मानव जनन से संबंधित, तो वहां वो अवस्थाएं आएंगी, यहां नहीं आएंगी। तो युग्मनज निर्माण से भ्रूण के निर्माण में वो तीन अवस्थाएं नहीं आएंगी, पहली बात ध्यान रखना। दूसरी बात, युग्मनज से जब भी भ्रूण का निर्माण होगा, युग्मनज से भ्रूण का जब निर्माण होगा तो इसमें बिदल, ओ सॉरी, समसूत्री विभाजन होगा, ठीक है, समसूत्री विभाजन होगा। तो ये आपको देखो इस चित्र के अंदर केवल ये देखना है कि जो ये जायगोट बना है, ये जायगोट, ये जायगोट किसकी तरफ है, बीजांड द्वार की तरफ, ठीक है। ये जायगोट इस बीजांड द्वार की तरफ है, और भ्रूण पोष कहां पे है, यहां मध्य में, ठीक है। अब मान के चलना, एक हम बात मान के चल रहे हैं कि ये भ्रूणपोष केंद्रक जो है ये बार-बार विभाजित हो रहा है, तो विभाजित होने पे पहले जो केंद्रक बनेंगे ज्यादा वो पहले मध्य भाग में ही तो बनेंगे, मध्य भाग में, बाद में ही तो वो इधर उधर जाएंगे। इसी प्रकार से इसमें जो वृद्धि होगी पहले निचले भाग में ही तो होगी, बाद में जैसे जैसे बढ़ेगी ऊपर की ओर वृद्धि करते हुए जाएंगे। तो दो चीजों का जरूर ध्यान रखना विशेष प्रकार से कि प्राथमिक भ्रूणपोष केंद्रक मध्य भाग से में होगा और जायगोट जो होगा वो बीजांड द्वार वाले सिरे पे होगा, ठीक है, इस भाग में होगा। अब इन्हीं के ऊपर इन दो चीजों को हम ध्यान में रखते हुए हम लोग पढ़ रहे हैं भ्रूणोद्भव की क्रिया को, ठीक है। निषेचन पश्च की घटना को हम लोग पढ़ रहे हैं। अब निषेचन पश्च की जो घटना है उसके अंदर सबसे पहले हम लोग लेके चल रहे हैं भ्रूणोद्भव को। युग्मनज निर्माण हम लोग देख चुके हैं। अब सुनो, ये आता है एम्ब्रियोजेनेसिस क्या है। अब पादपों की देखो, आपको पता है कि पादप जो होते हैं ना, दो प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के कॉटन होते हैं इसमें। एक तो होते हैं मोनोकॉटलिडनी और दूसरे होते हैं डाइकॉट या डाइकॉटलिडनी, मतलब एक बीजपत्री और द्विबीजपत्री, दो प्रकार के होते हैं, ठीक। अच्छा, पादपों के अंदर जो भ्रूण जनन की क्रिया है या द्विबीजपत्री भ्रूण का जो विकास है, सबसे पहले हम लोग पढ़ रहे हैं द्विबीजपत्री के अंदर, द्विबीजपत्री, ठीक है, डाइकॉट के अंदर हम लोग पढ़ रहे हैं, डाइकॉट्स के अंदर। अब सुनो, भ्रूण जनन, इसकी शायद परिभाषा आपको आती होगी। भ्रूण जनन का मतलब या भ्रूणोद्भव का मतलब क्या है? युग्मनज से भ्रूण निर्माण की क्रिया होना, ठीक है। अब सबसे पहले हम देख रहे हैं द्विबीजपत्री पादप जो होते हैं। अब द्विबीजपत्री नाम से मालूम चल रहा है जिनमें दो बीजपत्र होंगे, जैसे दाल कुल के पादप हो गए, चना हो गया, मटर हो गया, दालें हो गई, इनमें दो, दो बीजपत्र होते हैं बराबर बराबर। तो द्विबीजपत्री के अंदर हम लोग संरचना देख रहे हैं किस प्रकार से भ्रूण का निर्माण हो रहा है, किस प्रकार से दो बीजपत्र बन रहे हैं, ठीक है। अब सबसे पहले बात करते हैं कि इसकी द्विबीजपत्री, इसमें जो खोज की थी वो मैनस्टीन नाम के वैज्ञानिक थे। मैनस्टीन नाम के वैज्ञानिक ने इस द्विबीजपत्री पादपों के अंदर भ्रूण विकास की क्रिया का अध्ययन किया था। अच्छा, किसी किसी बुक में क्या होता है, मैनस्टीन की जगह हेंस्टीन शब्द मिल जाता है लिखा हुआ, हेंस्टीन। तो इसमें आप कंफ्यूज मत होना, हिंदी की जो बुक है ना, हिंदी की बुक में मैनस्टीन मिलेगा या हेंस्टीन मिलेगा, तो या तो यहाँ पे ये मछली वाला माँ मिलेगा या हिरन वाला हा मिलेगा, ठीक है। तो कुल मिला के ये ध्यान रखना कि इंग्लिश का जो नाम होगा ना वहाँ पे पेपर के अंदर, वो आपके लिए मान्य होगा। तो आप मैनस्टीन, हेंस्टीन, इनमें कंफ्यूज मत हो जाना। ये क्या है, प्रिंटिंग की गलती है, ना कि उस लिखने वाले की गलती है, ठीक। तो मैनस्टीन ने क्या किया था, क्रूसीफेरी कुल जो होता है, अब क्रूसीफेरी कुल कौन सा होता है, क्रूसीफेरी कुल जो सरसों होती है ना, सरसों का कुल होता है क्रूसीफेरी कुल, ठीक है, जिसमें क्रूसीफॉर्म व्यवस्था पाई जाती है। तो क्रूसीफेरी कुल का एक पादप होता है कैप्सेला बर्सा पेस्टोरिस।
ध्यान से सुन लेना, मैनस्टीन ने किसके अंदर, कैप्सेला बर्सा पेस्टोरिस के अंदर किसका, भ्रूण जनन का, अर्थात द्विबीजपत्री पादप जो होते हैं, द्विबीजपत्री पादपों में भ्रूण जनन या भ्रूण विकास का अध्ययन किया था। ठीक है, कैप्सेला वर्सा पेस्टोरिस के अंदर। अब देखो इसमें होता क्या है, द्विबीजपत्री भ्रूण के विकास के बारे में पढ़ रहे हैं। ये हमको पता है कि मादा युग्मकोद्भिद या इस भ्रूण पोष के अंदर किसका निर्माण हो गया, युग्मनज का निर्माण हो गया, ये युग्मनज बन गया। अब इस युग्मनज में ध्यान से सुन लेना, ये पूरा की पूरा क्या था, पहले मादा युग्मकोद्भिद था और इसके बाहर की ओर क्या थे, बीजांड थे ये, ठीक है, बीजांड के कवच थे ये पूरे। अब ये वाला भाग कौन सा है, माइक्रोपाइल वाला, और ये भाग कौन सा है, निवागी क्षेत्र वाला भाग है, ऊपर वाला। अब यहां ध्यान से सुनते हुए चलना, इसको पूरे को साफ करके फिर से बना रहे हैं। देखो द्विबीजपत्री पादप जो होते हैं ना, द्विबीजपत्री पादपों में भ्रूण का जो विकास होता है, भ्रूण का द्विबीजपत्री पादपों के अंदर अधिकांश द्विबीजपत्री पादपों की बात कर रहे हैं। ये अच्छा क्वेश्चन है और ये बुक से बाहर का है, लेकिन कंपटीशन में आए हुए प्रश्न है ये। द्विबीजपत्री भ्रूण का विकास जो होता है वो क्रूसीफर टाइप का होता है, क्रूसीफर, ठीक है, ध्यान रखना ये क्रूसीफर या ओनाग्रेड टाइप का, दोनों में से किसी को भी पूछ सकते हैं, क्रूसीफर या ओनाग्रेड टाइप। अब है ना, ये कहाँ आए थे कहाँ नहीं आए, जब इसके हम क्वेश्चन देखेंगे ना, जब इसके क्वेश्चनों को देखेंगे तब आएगा वहां पे कि कौन-कौन से एग्जाम में, इंडिया के अंदर कौन-कौन से एग्जाम के अंदर ये वाला क्वेश्चन आया है, ठीक है। तो अब देखो हम अपने मुद्दे पे आ रहे हैं कि भ्रूण कोश जो होता है, इस भ्रूण कोश के अंदर किसका निर्माण हो जाता है, युग्मनज का निर्माण हो गया। अब इस युग्मनज को हम बाहर देख रहे हैं, ये युग्मनज, ठीक है, टू एन, या इसको बोलते हैं जायगोट, जायगोट। इसके स्टेप जो है ना, द्विबीजपत्री भ्रूण का विकास, ये हमारा टॉपिक चल रहा है जो कि कौन सा है, क्रूसीफर टाइप है। इसके एक एक स्टेप को ध्यान से देखते हुए चलना, ध्यान से देखते हुए चलना, और एक बार में ही ये समझ में आ जाएगा। इसमें क्या होता है कि कई बार ज-, हर जगह से ये शिकायत आती है कि एक बीजपत्री और द्विबीजपत्री भ्रूण का जो विकास है वो समझ में नहीं आता। तो एक बीजपत्री और द्विबीजपत्री भ्रूण का विकास, इसमें सबसे पहले हम पढ़ रहे हैं द्विबीजपत्री भ्रूण का विकास। द्विबीजपत्री के और द्विबीजपत्री के अंदर <coughs> द्विबीजपत्री के अंदर अधिकांशतः प्रकार जो होता है वो कौन सा होगा? क्रूसीफर प्रकार या ओनाग्रेड प्रकार होता है। तो इसमें अब देखो शुरुआत हम कहाँ से कर रहे हैं, भ्रूण का विकास नाम से मालूम चल रही है ना, भ्रूण का निर्माण या भ्रूणोद्भव या भ्रूण जनन, ठीक है, या एम्ब्रियोजेनेसिस, ये कब आएगा? युग्मनज के बाद में। तो हमने सबसे पहले क्या ले लिया? युग्मनज ले लिया, जायगोट हमने ले लिया। अब देखो ध्यान से सुनना कि ये मादा युग्मकोद्भिद था, यहाँ पे क्या थी? थ्री एन, अर्थात प्राथमिक भ्रूणपोष केंद्रक जो थे वो क्या हो रहे हैं, यहाँ अपनी संख्या में वृद्धि कर रहे हैं, संख्या में वृद्धि करेंगे। यहाँ नीचे की ओर कौन है? जायगोट है, जायगोट है। अब जिन बच्चों ने लास्ट ईयर सेल डिवीजन पढ़ा था, ठीक है, केवल वो ही समझ पाएंगे इस चीज को कि जिन बच्चों ने लास्ट ईयर इलेवेंथ क्लास में दसवें नंबर का चैप्टर था कोश का विभाजन, वो जिन्होंने पढ़ा था उनको पता है कि कोश का विभाजन में एक प्रवस्था आती है जिसको हम जी फेज के नाम से जानते हैं, ग्रोथ फेज के नाम से इसको जानेंगे। और ग्रोथ फेज, ग्रोथ का मतलब क्या होता है? वृद्धि। तो ग्रोथ फेज के अंदर क्या करती है कोशिका? अपने विभाजन के लिए आवश्यक पदार्थों का संश्लेषण करती है, ठीक है। अब सीधी सी बात है, कोई भी कोशिका जैसे ये जायगोट है, अब ये आवश्यक पदार्थों का, जैसे लॉकडाउन लगा था, आपको ध्यान हो तो लॉकडाउन लगा था, तो लॉकडाउन की जो शुरुआत हुई थी ना, तो लोगों ने क्या किया था, अपने घरों में पहले ही महीने दो महीने का राशन पानी इकट्ठा कर लिया। इकट्ठा क्यों किया था? क्योंकि उनको पता था कि लॉकडाउन लगेगा तो लॉकडाउन में मार्केट वगैरह हो सकता है बंद हो जाए, तो इसलिए पहले ही उन्होंने क्या किया था, राशन पानी इकट्ठा कर लिया, अपनी जो आवश्यक वस्तुएं थी वो इकट्ठी करने लग गए लोग। तो वो क्या कर रहे, अपने उस भंडार में वृद्धि कर रहे थे। तो ऐसे ही ये कोशिका जो होती है ना, जब ये विभाजन करेगी तो इन पोषकों से, इन पोषक कोशिकाओं से ये क्या करेगी, पोषण प्राप्त करेगी, पोषण प्राप्त करेगी। अब सीधी सी बात है, कोई भी जीव जब ज़्यादा पोषक पदार्थों को लेगा, जैसे मान के चलना आपकी डाइट जो है वो दो रोटी या तीन रोटियां खाने की हैं और उसकी जगह आप लोग पाँच या छः रोटियां खाने लग जाओ दो या तीन की जगह, तो ऑटोमेटिकली आपके शरीर में क्या होगी, वृद्धि होगी। तो ये कोशिका क्या करेगी, वृद्धि करेगी, और वृद्धि करने पर अपने आकार को क्या कर लेती है, बढ़ा लेती है। आकार जब इसका बढ़ जाता है, ये इसका केंद्रक हो गया, द्विगुणित केंद्रक। अब आकार जब बढ़ जाएगा तो इसको हम ऊ स्पोर के नाम से जानते हैं, ऊ स्पोर, ठीक है। जायगोट ये भी कैसा है, ध्यान से सुनो, ये सब द्विगुणित चल रहे हैं, ये सब द्विगुणित हैं।
कि जायगोट जो होता है ना, जायगोट विभाजन से पहले अपने आकार में क्या करता है, वृद्धि करता है। आकार में वृद्धि कब करेगा? आवश्यक पदार्थों का संश्लेषण करने के बाद में आकार में वृद्धि करेगा। तो वृद्धि करने के बाद में इस संरचना को अब हम जायगोट ना बोल के क्या बोलते हैं, ऊस्पोर, या हिंदी में इसको बोलते हैं निषिक्तांड। निषिक्तांड, ठीक है, ऊस्पोर या निषिक्तांड के नाम से जानते हैं। अब सुनो, इस ऊस्पोर में क्या होता है, एक वो होता है अनियमित समसूत्री विभाजन होता है। इस ऊस्पोर के अंदर अब विभाजन चालू हो जाएंगे, तो विभाजन जब भी होगा ना, तो विभाजन यहाँ पे कैसा होगा, अनुप्रस्थ रूप से होगा। विभाजन जो होगा, पहला विभाजन इसमें अनुप्रस्थ रूप से होता है, और अनुप्रस्थ विभाजन जो होगा जो है वो कैसे होगा, वह अनुप्रस्थ विभाजन क्या नाम है, अनियमित रूप से होगा। और अनियमित रूप से होने पर इसमें देखो यहां से इस प्रकार से, ये हटा रहा हूं, इस प्रकार से विभाजन होगा तो दो अनियमित आकार की कोशिकाएं बन जाएंगी। ठीक है, दो अनियमित आकार की कोशिकाएं बन गई। अब देखो एक तो बड़ी कोशिका है और एक सॉरी एक बड़ी कोशिका रह गई और एक कौन सी रह गई, छोटी कोशिका रह गई। ठीक है, एक बड़ी कोशिका और एक छोटी कोशिका है। इस बड़ी कोशिका को तो हम बोलते हैं बेसल सेल, बेसल सेल या आधारीय कोशिका, बेसल सेल। ये देखो कई बार क्या होता है एग्जाम के अंदर ये सीबी के नाम से आती है। सीबी का मतलब सेल ऑफ बेसल के नाम से आती है, या इसको वैसे ही बोल दो आधारीय कोशिका या बेसल सेल, लेकिन शॉर्ट में नाम आ जाते हैं इनके सीबी। सीबी का मतलब होता है सेल ऑफ बेसल। ठीक है, दूसरा ऊपर वाली जो कोशिका होती है जो शीर्ष भाग पे है, इसको हम शीर्ष कोशिका के नाम से जानते हैं, या इसको हम लोग एपिकल सेल के नाम से जानते हैं, एपिकल सेल, और इसको सी ए के नाम से भी जानते हैं। दोनों का ध्यान रखना, सी ए का मतलब सेल ऑफ एपिकल मतलब शीर्ष भाग की कोशिका, और एक है आधारीय भाग की कोशिका अर्थात सेल ऑफ बेसल के नाम से इसको जानते हैं। अब आगे ध्यान देखना कि दोनों जो कोशिकाएं हैं apical cell and basal cell, इन दोनों कोशिकाओं में क्या होता है, समान रूप से विभाजन होता है, दोनों समान रूप से विभाजित होंगी ये दोनों कोशिकाएं। लेकिन हम लोग अपने समझने के लिए, खुद की समझ के लिए एक एक कोशिका को लेके चल रहे हैं, दोनों में से एक एक कोशिका को लेंगे। तो पहले हम आधार वाली कोशिका को लेके चल रहे हैं। बेसल सेल जो है ना, इसके अंदर किस प्रकार से विभाजन होते हैं इसको हम लोग देके चल रहे हैं।
तो देखो, बेसल सेल जो होती है, सबसे पहले क्या होता है, इस बेसल सेल के अंदर एक अनुप्रस्थ विभाजन होता है, ठीक है, एक ट्रांसवर्स सेक्शन होगा, इसके अंदर अनुप्रस्थ विभाजन हुआ और अनुप्रस्थ विभाजन होने से ये बेसल सेल जो है ये कितने भागों में बट गई, दो भागों में बट गई। दो भाग कौन कौन से, दो भागों में बट गई यहाँ पे। अब दो कोशिकाएं बन गई, एक कोशिका से दो कोशिकाएं बन गई यहाँ पे, ठीक है। अब ये दो कोशिकाओं में नीचे वाली जो कोशिका होती है ना, इसको तो बोलते हैं हॉस्टीरिया सेल, ठीक है, या हॉस्टीरियल सेल। और ऊपर वाली जो होती है इसको बोलते हैं हम लोग हाइपोफाइसियल सेल के नाम से जानते हैं, हाइपोफाइसियल सेल। इनके नाम जरूर ध्यान रखना, क्योंकि नामों में ही क्या हो जाएगा, कंफ्यूजन हो जाएगा कि सबसे पहले किसका निर्माण हुआ, जायगोट का निर्माण हुआ। अब ये जायगोट क्या करेगा, भ्रूण का निर्माण करेगा। तो ये कोशिका क्या होगी, विभाजित होगी, और विभाजित होने पर ये कोशिका विभाजित होने पर क्या करेगी, विभाजित होने से पहले अपने आकार में वृद्धि करेगी, और वृद्धि करने पर इस संरचना को हम क्या बोलेंगे, ऊस्पोर या निषिक्तांड के नाम से जानेंगे। अब ये ऊस्पोर जो है वो विभाजन के लिए तैयार है, ठीक है। और सामान्य तौर पे आपने पढ़ा भी है कि कोश का विभाजन जब होता है तो इंटरफेज के दौरान सभी आवश्यक पदार्थ कोशिका के अंदर आ जाते हैं और वो कोशिका विभाजन के लिए पूरी तरह से तैयार हो जाती है, ठीक है। अब इस ऊस्पोर के अंदर एक अनियमित समसूत्री विभाजन होता है। अनियमित समसूत्री विभाजन होने से ऊपर शीर्ष भाग की ओर एक छोटी कोशिका बन जाती है, जिसको हम एपिकल सेल या सी ए के नाम से जानते हैं, और नीचे की ओर एक बड़ी कोशिका बन जाती है जिसको हम सेल ऑफ बेसल या बेसल सेल या इसको आधारीय कोशिका के नाम से जानते हैं, ठीक है। ध्यान से सुन लेना, एपिकल का मतलब होता है शीर्ष या अग्रस्थ, या इसको टर्मिनल सेल के नाम से भी जान सकते हैं हम लोग, टर्मिनल सेल के नाम से। अब अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था ना कि इस मादा युग्मकोद्भिद वाली संरचना के अंदर जब भी यहाँ पे या तो क्या होंगे, पोषक पदार्थ भरे हुए रहेंगे, और जायगोट कहाँ रहेगा, इधर की ओर। जायगोट कहाँ रहेगा, बीजांड द्वार वाले सिरे की ओर। और यहाँ इस जायगोट ने फूल के इसमें वृद्धि करके दो कोशिकाओं का निर्माण कर लिया, दो कोशिकाओं का, ध्यान से सुन लेना। ये वाला सिरा जो है वो है बीजांड द्वार वाला, और ये वाला भाग जो है वो है निवाक की ओर, ये ऊपर वाला भाग जो है। तो इस छोटी कोशिका, ये जो छोटी कोशिका होती है अर्थात एपिकल सेल होती है, ये एपिकल सेल किसकी तरफ होती है? निवाग वाले क्षेत्र की ओर होती है, ठीक है। और बेसल सेल जो होती है ये कौन से सिरे की ओर है? बीजांड द्वार वाले सिरे की ओर है। भाई एक कोशिका के दो हिस्से हो गए, तो बड़ी कोश सॉरी एक कोशिका कहाँ है? निवाग की ओर, ठीक, और एक कोशिका कहाँ है? नीचे बीजांड द्वार वाले सिरे की ओर है। तो इन दोनों का ध्यान रखना, एपिकल सेल जो होती है वो निवाग की ओर और बेसल सेल जो होती है वो बीजांड द्वार वाले सिरे की ओर होती है, ठीक है। ये इसलिए बताए थे पहले ताकि ये आपके यहाँ अच्छी तरह से समझ में भी आ जाए। अब ये बेसल सेल जो है ना, बेसल सेल ने क्या किया, विभाजित होके दो कोशिका, एक अनुप्रस्थ विभाजन के द्वारा विभाजित हो गई और दो कोशिकाओं का निर्माण कर दिया, ठीक है, दो कोशिकाओं का निर्माण कर दिया। अब ये दो कोशिकाएं जो हैं इनमें ऊपर वाली कोशिका जो है वो हाइपोफाइसियल, ठीक है, या हाइपोफिसियल सेल कहलाएगी, और नीचे वाली कोशिका जो होती है वो हॉस्टीरियल सेल कहलाती है। आ गया होगा समझ में। अब इसके बाद में ये हॉस्टीरियल सेल जो होती है ना, ये हॉस्टीरियल सेल थोड़ी सी कैसी होती है, फूली हुई होती है। ये कोशिका जो होती है थोड़ी फूली हुई रहेगी। हाइपोफाइसियल सेल जो होती है ना, इस कोशिका की तुलना में हॉस्टीरियल सेल फूली हुई रहती है, और ये किसका निर्माण करती है, हॉस्ट्रिया का निर्माण करती है। हॉस्ट्रिया या क्या बनाती है, ये चूषकांग बनाती है, हिंदी में बोलते हैं चूषकांग। इसलिए इस कोशिका को चूषकांग कोशिका के नाम से भी जानते हैं। आ जाता है ये क्वेश्चन कि हॉस्ट्रिया सेल जो होती है वो कहाँ पे होती है, वो कहाँ पे होगी, वो अभी बता देंगे स्थिति कहाँ पे होगी। ये ये मतलब ऑक्टेंट की स्थिति के आधार पर पूछा जाता है। अब दूसरी बात, हाइपोफिसियल सेल जो होती है, इस हाइपोफिसियल सेल के अंदर कई विभाजन होते हैं, ठीक है। ये एपिकल सेल जो है ना, इसको मैं अलग से बना रहा हूं रेड कलर से। ये एपिकल सेल हो गई, एपिकल सेल ये हो गई यहां। अब हाइपोफिसियल की बात कर रहे हैं हम लोग। हाइपोफिसियल सेल जो होती है ना, इसके अंदर फिर कई सारे समसूत्री विभाजन होते हैं। कई समसूत्री विभाजन होने से या अनुप्रस्थ विभाजन होने से इसमें 6 से 10 कोशिकाएं बन जाती हैं। कितनी बन जाएंगी? 6 से 10। हाइपोफिसियल सेल में कई अनुप्रस्थ समसूत्री विभाजन होंगे जिनके सॉरी अनुप्रस्थ विभाजन होंगे जिनके द्वारा 6 से 10 कोशिकाएं बन जाएंगी। और ये 6 से 10 कोशिकाएं जो होती है ना, वो एक रैखिक क्रम में जमा हो जाएंगी, रैखिक क्रम में, इस प्रकार से।
गिन लेना कितनी हो गई है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, छः से दस कितनी भी कर लेना। और ये नीचे की ओर क्या होगी, एक फूली हुई कोशिका होगी जिसको हम क्या बोलते हैं, हॉस्टीरिया सेल के नाम से जानते हैं। तो ये जो संरचना होती है ना, ध्यान से सुनो, ये जो संरचना बनी है छह से दस कोशिकाओं की जो ये संरचना बनी है, इस संरचना को हम क्या बोलते हैं, सस्पेंसर के नाम से जानते हैं। सस्पेंसर या इसको बोलते हैं हम निलंबक के नाम से भी जानते हैं। आ गया समझ में? ये पहली कोशिका हो गई, कौन सी, पहली बेसल सेल जो है ना, बेसल सेल यहां तक अर्थात निलंबक बनाने के बाद में ये क्या हो जाएगी, रुक जाएगी। रुक गई यहां पे। अब इस निलंबक की, ध्यान से सुनो, इस निलंबक की सबसे अग्रस्थ कोशिका जो होगी, सबसे अग्रस्थ या दूरस्थ कोशिका जो है वो कौन सी है, हॉस्टीरियल सेल है, ठीक। और सबसे पास वाली कोशिका, सबसे पास वाली कोशिका वो हाइपोफाइसिस अभी आगे आएगी। अब हम बात कर रहे हैं दूसरी इस एपिकल सेल की। भाई छह से दस विभाजन हुए किसमें, हाइपोफिसियल सेल में, उसके बाद में जाके इन्होंने निलंबक का निर्माण कर दिया, ठीक है। निलंबक में हमने दिखा दी आठ से दस कोशिकाएं हैं यहाँ पे, सॉरी छह से दस कोशिकाएं हैं यहाँ पे। अब इसके बाद में इसका कोई विभाजन नहीं होगा, कोई विभाजन नहीं हो रहा। अब अगली बात, इस निलंबक का काम क्या होता है वो भी ध्यान रखना, वो भी अभी आगे आ रहा है, इसका काम क्या होगा। अब आता है कौन सा, एपिकल सेल। अब एपिकल सेल का नंबर है। अब देखो एपिकल सेल जो होती है, इस एपिकल सेल में दो वर्टिकल डिवीजन होते हैं, दो उदग्र विभाजन होंगे। और वो उदग्र विभाजन जो होते हैं ना, उदग्र वैसे होते हैं लंबे, ठीक है, सीधे खड़े, इस प्रकार से, इस प्रकार से विभाजन होंगे, दो उदग्र विभाजन होंगे। और ये उदग्र विभाजन जो होते हैं वो एक दूसरे के समकोण पे होते हैं। जैसे पहला यहां हो गया, ध्यान से सुन लेना, इनमें कंफ्यूज हो जाओगे। पहला उदग्र विभाजन ये हो गया, पहला vertical division, and second vertical division जो होता है वो इसके समकोण पे होगा। ये एक कोशिका और ये एक कोशिका, दो कोशिका बन गई यहाँ। अब इस कोशिका को यहाँ हम बाहर लेके चल रहे हैं, जैसे ये है और ये वर्टिकल डिवीजन एक ये हो गया, इस कोशिका को हमने ऐसे कर दिया तिरछा। अब इसका समकोण ये हो गया, ठीक है, और इस कोशिका का समकोण देखें तो ये हो गया। ये जानते होंगे समकोण वाली स्थिति। तो एक उदग्र विभाजन इस प्रकार से और एक उदग्र विभाजन इस प्रकार से होता है। तो ध्यान देना, दो वर्टिकल अर्थात एक अनुप्र, एक अनुदैर्ध्य विभाजन हुआ पहले, पहले एक अनुदैर्ध्य विभाजन हुआ, लंबवत विभाजन हुआ, और एक क्या हुआ, अनुप्रस्थ विभाजन हुआ, क्षैतिज विभाजन हुआ है बीच में से। तो दो क्या हो गए, वर्टिकल डिवीजन हो गए, वर्टिकल डिवीजन हो गए, और इनके द्वारा यहाँ पे कितनी स्थिति बन गई, कितनी कोशिकाएं बन गई, चार कोशिकाएं बन गई, चार पार्ट हो गए ना, चार पार्ट। तो ध्यान से देखना, पहले क्या था हमारे पास में, एपिकल सेल, एपिकल सेल यहां अलग से बना रहे हैं। इस एपिकल सेल से पहले दो कोशिकाएं बनी थी, पहले डायड का निर्माण हुआ था, या द्विक, इसको बोलते हैं हिंदी में हम द्विक, द्विक, इसका निर्माण हुआ है द्विक का। कैसे निर्माण हुआ है कि एपिकल सेल में फर्स्ट वर्टिकल डिवीजन हुआ, फर्स्ट वर्टिकल डिवीजन, और फर्स्ट वर्टिकल डिवीजन से दो कोशिकाएं बन गई, हो गई दो, तो इसको बोलते हैं डायड। और फिर इसमें सेकंड वर्टिकल डिवीजन हुआ जो कि पहले के समकोण पे होता है, इस प्रकार से होता है। तो अब कितनी कोशिकाएं बन गई, दो से चार कोशिकाएं बन गई, ठीक है। और चार कोशिकाएं वाली जो स्थिति होती है इसको बोलते हैं टेट्राड के नाम से या चतुष्क के नाम से जानते हैं, टेट्राड के नाम से जानते हैं, या इसको क्वाड्रेट के नाम से भी जानते हैं, क्वाड्रेट, ठीक है, या चतुष्क बोलेंगे। अब सुनो आगे, इसी के साथ में से-, बेसल सेल में भी डिवीजन होते हुए चलेंगे। अब इनमें क्या होता है, जैसे क्या नाम है, ये बोतल है मेरे पास, ठीक है, बोतल है। अब इसके हमने यहाँ पे हमें मालूम है कि इसके अंदर क्या है, जैसे ये चार भाग हो गए इसके, एक दो तीन और ये चार, चार भाग हो गए। अब इसके, इसमें एक लंबवत विभाजन होगा इस प्रकार से, जिससे क्या है, आधा हिस्सा, देखो यहां से यदि मैं इस प्रकार से इसके विभाजन करूं इस प्रकार से, ठीक है, तो आधा हिस्सा इधर और आधा हिस्सा इधर। जैसे आपने लास्ट ईयर जैसे मार्कर है, मार करके यहाँ से बीच में से इससे कर दूं तो आधे इधर आधे इधर। आप लोगों ने गेंद तो देखी होगी, गेंद, गेंद देखी होगी, उस गेंद को लेकर और आप लोग बीच में से काटो, बीच में से काटने के बाद में उसके दो बराबर हिस्से हो जाए ना, तो दो बराबर हिस्से, जितना हिस्सा आपको आगे दिखेगा जस्ट उसके पीछे वाला हिस्सा भी होगा ऐसा। तो सेम ऐसी ही कंडीशन में क्या होता है, इसमें एक अनुदैर्ध्य विभाजन होता है, लंबवत विभाजन होता है। अब ये है ना, एक गेंद जैसी संरचना हो गई, चतुष्क या क्वाड्रेट जो है गेंद जैसी संरचना है, और उसको हम बीच में से काट रहे हैं, तो आधा हिस्सा आगे और आधा पीछे होगा गेंद का। ऐसे ही जब इस, इन कोशिकाओं में विभाजन होगा तो चार कोशिकाएं आगे और चार कोशिकाएं कहाँ मिलेंगी? पीछे की ओर मिलेंगी। नहीं आया समझ में? जैसे गेंद में आप देखना, गेंद लेके या कोई भी गोल वस्तु लेके या कोई गोल आलू ले लेना, टमाटर ले लेना, उसको आप बीच में से काटना तो आधा हिस्सा आगे की तरफ दिखेगा, आधा उसके पीछे की तरफ दिखेगा। ठीक है, दोनों बराबर के हिस्से होंगे वो। तो ऐसे ही इस क्वाड्रेट को हम लोग जब बीच में से काटेंगे ना, बिल्कुल बीच में से, तो काटेंगे नहीं, इसमें इसी प्रकार से विभाजन होगा। तो चार कोशिकाएं तो आगे की ओर तो रहेंगी ही और चार कोशिकाएं पीछे की ओर बन जाएंगी। ठीक है, मतलब चार से आठ कोशिकाएं बन जाती हैं, जिसमें चार सामने दिखाई देंगी, चार उनके पीछे की ओर होंगी। तो इस इस प्रकार से यहाँ पे कितनी कोशिकाएं बन जाएंगी? आठ कोशिकाएं बन जाती हैं, आठ कोशिकाएं, जिनमें यहाँ दो दो केंद्रक दिखा रहे हैं। ये दो दो केंद्रक का मतलब है कि आठ केंद्रक हो गए, आठ कोशिकाएं, चार आगे हैं और चार उनके पीछे की तरफ हैं। तो केंद्रक की स्थिति को यहीं शो कर दिया कि इसको, इस वाले भाग के पीछे भी एक कोशिका है, उसका केंद्रक हमने यहाँ दिखा दिया। ठीक है, तो ये जो स्थिति होती है, अर्थात क्वाड्रेट से किसका निर्माण हो गया? ऑक्टेंट का निर्माण हो गया। ऑक्टेंट या इसको बोलते हैं अष्टांशक। ठीक है, पहले द्विक का निर्माण हुआ, द्विक के बाद में चतुष्का, चतुष्क का निर्माण हुआ है। ठीक है, चतुष्टांशक भी बोलते हैं इसको। फिर किसका निर्माण हो गया? ऑक्टेंट का निर्माण हो गया। अब सुनो ध्यान से, इस ऑक्टेंट में क्या होता है, जैसे ये ऑक्टेंट है, ध्यान से सुनना, इस ऑक्टेंट के अंदर एक पेरिक्लिनिकल डिवीजन होता है या परिणत विभाजन होगा। इसके अंदर क्या होगा? एक परिणत विभाजन। और परिणत विभाजन होने से आपको पता है, परिणत विभाजन पहले ही बताया था कि परिधि की ओर होगा। तो इसमें क्या होता है कि परिधि की ओर, ये हटा रहा हूं यहां से, देखो परिधि की ओर क्या होता है, एक विभाजन होता है इस प्रकार से। अब परिधि की ओर विभाजन होने से क्या होगा कि आठ कोशिकाएं, आठ से कितनी कोशिकाएं हो गई, सोलह कोशिकाएं हो गई ना। तो आठ कोशिकाएं तो कहाँ हैं, बाहर की ओर हैं, और आठ कोशिकाएं कहाँ हैं, अंदर की ओर हैं। ठीक है, अब स्थिति इसकी इस प्रकार से हो जाएगी।
ये आठ कोशिकाएं सामने हैं, आठ कोशिकाएं पीछे की ओर हैं, ठीक है। ये दो, ये दो, इसमें दो, ये दो, इस प्रकार की स्थिति हो गई। आठ से कितनी हो गई, सोलह कोशिकाएं, सोलह कोशिकाओं का निर्माण हो गया। एक बार फिर से देख लेना, फिर से हम शुरू से देख रहे हैं कि सबसे पहले जायगोट, जायगोट हमारे लिए मिल गया, हमें मालूम चल गया कि नर युग्मक और मादा युग्मक के मिलने से किसका निर्माण हुआ, जायगोट का निर्माण हुआ। और जायगोट के आकार में क्या हुई, वृद्धि हुई, और किसका निर्माण हो गया, ऊस्पोर बन गया। अब इसको हम ऊस्पोर कह रहे हैं। इस ऊस्पोर के अंदर एक अनियमित समसूत्री विभाजन हुआ, जिसके फलस्वरूप दो कोशिकाओं का निर्माण हो गया। ऊपर वाली कोशिका जो निवाक की ओर होती है, वैसे बीजांड की संरचना देखें ना तो उल्टी होती है। आपको जब बीजांड की संरचना बताई थी तब भी बताया था कि हम लोग तो इसको इस प्रकार से अपने पढ़ने के लिए इस प्रकार से कर रहे हैं, लेकिन आपकी बुक के अंदर ये इस प्रकार से है, ठीक है, इस प्रकार से ये बीजांड द्वार ऊपर की ओर है, तो उसमें इतना ज़्यादा कंफ्यूज होने की जरूरत है नहीं। अब सुनो इसके बाद में कि निवाक की ओर एपिकल सेल और बेसल सेल कहाँ बनेगी, बीजांड द्वार की ओर बन गई। अब सबसे पहले इन दोनों कोशिकाओं में से हम एक कोशिका को लेके चल रहे हैं, वो आपकी मर्जी है आप किसको पहले लिखना चाहें, वो तो आपको केवल लिखनी है, बतानी है। आपके लिखने से ऐसा नहीं होगा कि आपने एपिकल सेल लिखी है तो बेसल सेल्स के अंदर विभाजन नहीं होंगे, इसके अंदर भी होंगे, लेकिन हम लोग अपने पढ़ने के लिए, अपने समझने के लिए इनको स्टेप बाय स्टेप पढ़ रहे हैं हम लोग। तो सबसे पहले हम बेसल सेल के अंदर देख रहे हैं कि बेसल सेल जो होती है इसके अंदर क्या होता है, एक अनुप्रस्थ विभाजन होता है और अनुप्रस्थ विभाजन होने से दो कोशिकाओं का निर्माण हो जाता है, एक छोटी और एक थोड़ी फूली हुई कोशिका होती है, ठीक है। जो कोशिका एपिकल सेल के, जो कोशिका एपिकल सेल के पास होती है इसको बोलते हैं हाइपोफिशियल सेल, और जो कोशिका दूर होती है उसको बोलते हैं हॉस्टीरियल सेल के नाम से जानते हैं, ठीक है। हॉस्टीरियल सेल ही जो होती है वो हॉस्टी, हॉस्टीरिया सेल भी कहलाती है, जो चूषकांग का निर्माण करेगी। अभी आगे आ रहे हैं ये। दूसरा, हाइपोफिशियल सेल जो होती है ना, ये 6 से 10 कोशिकाओं का निर्माण करेगी। समसूत्री विभाजन होंगे इसमें कई, और कई सारी क्या होंगी, कोशिकाएं बन जाएंगी। ये रैखिक क्रम में जमा हो जाती हैं और इनके दूरस्थ या अग्रस्थ सिरे पर, ये ध्यान रखना, दूरस्थ या अग्रस्थ सिरे पर क्या रहती है, चूषकांग या हॉस्टीरियल सेल होती है, ठीक है। और इस पूरी संरचना को हम किस नाम से जानते हैं, सस्पेंसर या निलंबक के नाम से जानते हैं। अभी इसका काम नहीं बताया है, इसका काम क्या है, ठीक है ना, इसका काम अभी कुछ नहीं बताया है कि सस्पेंसर का काम क्या होता है। लेकिन इतना ध्यान रखना कि जिन बच्चों ने गाड़ी चलाई हो, फोर व्हीलर चलाई हो या बैठे हो या जिनके घरों में हो, तो वहां देखना कि गाड़ियों में सस्पेंसर लगे हुए होते हैं।
अब जिनके हैं वो पूछना अपने घर वालों से कि सस्पेंसर का काम क्या होता है। अभी इसका कार्य भी बताएंगे। फिर दूसरी हम देख रहे हैं एपिकल सेल। एपिकल सेल जो है, एपिकल सेल के अंदर दो वर्टिकल डिवीजन होते हैं, ध्यान से सुन लेना। दो वर्टिकल डिवीजन हुए। पहला कैसा होगा? लंबवत होगा। वर्टिकल का मतलब ही क्या होता है? लंबवत या उदग्र, ठीक है। उदग्र माने सीधा खड़ा हुआ, तो उदग्र विभाजन हुआ पहला, और दूसरा इसके समकोण पे होता है, ठीक है। दूसरा इसके समानांतर नहीं होगा। कहीं आप लोग ये समझो कि ये बर्ड, ये कोशिका है और इसमें एक ये हो गया, एक ये हो गया, नहीं। दूसरा वर्टिकल डिवीजन हमेशा इसके समकोण पे होगा, इस प्रकार से। तो कोशिका कितने भागों में बढ़ जाती है? फिर चार भागों में बढ़ जाती है। और ये चार भाग जो होते हैं ना, इन चार भागों को, इन चार भागों युक्त भाग को या इन कोशिकाओं को हम क्वाड्रेट या टेट्राड के नाम से जानते हैं, ठीक। फिर इनमें क्या होता है, ये गेंदनुमा संरचना के रूप में होते हैं। फिर इनमें बीच में से विभाजन होगा, फिर तो चार आगे और चार पीछे की ओर कोशिकाएं हो जाएंगी, चार आगे और चार पीछे की ओर। तो ये स्थिति जो होती है ना, वो आठ कोशिकाओं की स्थिति हो गई, जिसको हम क्या बोल रहे हैं, ऑक्टेंट के नाम से जान रहे हैं। ये ऑक्टेंट वाली स्थिति हो गई। अब इस ऑक्टेंट में, ये ऑक्टेंट, इस ऑक्टेंट के अंदर क्या होता है, चार आगे चार पीछे की ओर है। अब इसमें एक पेरिक्लिनिकल डिवीजन होगा, परिणत विभाजन होता है। अब परिणत विभाजन होने से आठ से कितनी कोशिकाएं बन गई, सोलह कोशिकाओं का निर्माण हो गया, जिसमें आठ कहाँ हैं, परिधि की ओर हैं और आठ कहाँ हैं, अंदर की ओर हैं। देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ये परिधि की ओर है। और परिधि जो होती है ना, इसको बोलते हैं हम डर्मेटोजन के नाम से या डर्मिस के नाम से भी जानते हैं, डर्मिस या एपिडर्मिस के नाम से जानेंगे। अब एक चीज ध्यान रखो, ये आपको नोट्स में लिखी हुई मिल जाएगी आराम से, कि ये जो दो कोश की स्थिति होती है, दो कोश की है, ऊस्पोर में जब विभाजन होते हैं तो एपिकल सेल और बेसल सेल जो बनती है ना, इनको हम प्राथमिक भ्रूणीय कोशिका के नाम से जानते हैं, ठीक है। प्राइमोडियल, इनको हम प्राइमोडियल एम्ब्रियोनल सेल के नाम से जानेंगे। प्राथमिक भ्रूणीय कोशिका जो होती है वो ये होती है, और खासकर कौन सी, एपिकल सेल। इन दोनों में से भी आ जाए ना, तो एपिकल सेल जो होती है, इसी को हम, इसी को किस नाम से जानेंगे हम लोग, प्राथमिक भ्रूणीय कोशिका के नाम से जानते हैं, जो पहले डायड में होगी, बाद में क्वाड्रेट में बदलेगी, फिर उसके बाद में ऑक्टेंट में बदलती है, ठीक है। तो ध्यान रख लेंगे ना ये चीज। अब सुनो कि प्राक भ्रूण, ठीक है, प्राक भ्रूण ये वाली कोशिका हो गई, प्राक भ्रूण से फिर भ्रूण का निर्माण होगा, तो वो भ्रूण निर्माण का प्रोसेस अभी चलता हुआ जा रहा है, किस किस प्रकार से ये होता हुआ चलेगा, ठीक। अब यहाँ पे हमें ये देखना है कि ये जो सोलह कोश की अवस्था बनी है, सोलह कोश की अवस्था जो होती है, इसको हम लोग ग्लोब्यूलर एम्ब्रियो के नाम से जानते हैं। ये जो पूरी अवस्था होती है, ये पूरा जो पार्ट होता है ना, इसको हम ग्लोब्यूलर एम्ब्रियो के नाम से जानते हैं, ग्लोब्यूलर भ्रूण के नाम से इसको जानेंगे। अब इस ग्लोब्यूलर भ्रूण जो होता है ना, इसमें तीन हिस्टोजन लेयर होते हैं, तीन हिस्टोजन लेयर बनेंगे इससे। जैसे जैसे इसमें विभाजन 16 से 32 कोश की अवस्था। अब इसमें क्या होता है, बाहर वाली जो लेयर होती है, बाहर वाली आठ कोशिकाओं की लेयर, इसको हम बोलते हैं डर्मेटोजन। ग्लोबुलर एम्ब्रियो जो होता है, इसके अंदर तीन प्रकार के क्या होते हैं, हिस्टोजन लेयर या ऊतकीय स्तर होते हैं। ध्यान देना, ऑक्टेंट जो है, ऑक्टेंट से किसका निर्माण हुआ है, ग्लोब्यूलर एम्ब्रियो का निर्माण हुआ है, ग्लोबुलर एम्ब्रियो। और ये ग्लोबुलर एम्ब्रियो जो है, इसमें तीन प्रकार के स्तर हो गए, डर्मेटोजन, पेरिब्लेम और पेरिरोम। तीन प्रकार के स्तर, तीन प्रकार के हिस्टोजन या ऊतकीय स्तर बनते हैं। तो सबसे पहले हम देख रहे हैं कौन सा, डर्मेटोजन। तो ये 16 कोश की अवस्था में आठ जो लेयर होते हैं, सॉरी आठ कोशिकाओं का जो ये बाहर का लेयर है, इसी को हम क्या बोलते हैं, डर्मेटोजन के नाम से जानते हैं, या इसको हिंदी में शायद त्वचा जन के नाम से देखेंगे। एक बार बुक में आपको कंफर्म करके बता देंगे, हिंदी शायद त्वचा जन ही होगी इसकी, तो डर्मेटोजन के नाम से जानेंगे। अच्छा, इस डर्मेटोजन में क्या होता है, अपनत विभाजन होते हैं, ठीक है, कई सारे इसमें एंटी क्लिनिकल विभाजन होंगे, अपनत विभाजन इस प्रकार से खड़े होंगे विभाजन इस प्रकार से। तो कई सारे विभाजन होने से या आठ से सोलह, सोलह से बत्तीस, इस प्रकार से ये कोशिकाएं बनती हुई जाएंगी। अब किधर बनाए, चलो यहाँ बना दें। अब देखो यहाँ पे क्या है, एक चीज ध्यान रखना, ये तो डर्म, ये बाहर वाले डर्मेटोजन लेयर बनेगी। अब ये भीतर की जो आठ कोशिकाएं हैं ना, इन आठ कोशिकाओं में ध्यान से सुन लेना सभी, इन आठ कोशिकाओं में से ये चार कोशिकाएं, ये जो चार कोशिकाएं होती हैं, ये किसके समीप होती हैं, निलंबक के समीप होती हैं। निलंबक की सबसे निचली जो कोशिका है, इसको हम हॉस्टीरिया सेल के नाम से जान रहे हैं, जो किसका निर्माण कर रही है, चूषकांग का निर्माण कर रही है। ये हिस्टोरियल सेल जो है, ये क्या बना रही है, चूषकांग बना रही है।
ठीक है, चूषकांग कहलाते हैं। अगला कि ये तो हो गई अग्रस्थ, निलंबक की सबसे अग्रस्थ या टर्मिनल सेल हो गई, और ये होती है इस ऑक्टेंट के पास वाली कोशिका, इसको हम बोलते हैं हाइपोफाइसिस। हाइपोफाइसिस के नाम से जानते हैं इस वाली कोशिका को। तो अब यहां देखना कि ये जो डर्मेटोजन लेयर है, इसके अलावा अंदर की ओर जो आठ कोशिकाएं हैं, इन आठ कोशिकाओं में निचली जो चार कोशिकाएं हैं, ये जो यहाँ पे बना रहे हैं, ये जो चार कोशिकाएं होंगी, ये कोशिकाएं इस हाइपोफाइसिस के पास होती हैं। हाइपोफाइसिस के पास है ना, ये हाइपोफाइसिस सेल है, हाइपोफाइसिस के पास ये चार कोशिकाएं, ये वाली थोड़ी क्या है, दूर है ना इससे। तो ये जो चार कोशिकाएं होती हैं, इन चार कोशिकाओं को हम लोग बोलते हैं हाइपोवेसल सेल के नाम से जानते हैं। हाइपोबेसल सेल, ध्यान से सुन लेना, बस ये एंड होने वाला है। हाइपोबेसल सेल बोलेंगे। और जो ऊपर वाली इस हाइपोफाइसिस से, इस हाइपोफाइसिस से दूर वाली जो चार कोशिकाएं होती हैं ऑक्टेंट की, इनको हम एपीवेसल सेल के नाम से जानते हैं। ठीक है, तो ऑक्टेंट में ध्यान रखना, ऊपर वाली जो चार कोशिकाएं हैं वो एपीवेसल सेल और नीचे वाली जो चार कोशिकाएं हैं इनको हाइपोबेसल सेल के नाम से जानते हैं। यहां तक शायद आ गया होगा समझ में। ठीक है, टाइम देख लें एक बार। तो देखो ये दो नाम ध्यान रखना, ऑक्टेंट जो होती है नीचे वाली चार कोशिकाएं हाइपोबेसल सेल और ऊपर वाली चार कोशिकाएं एपीवेसल सेल कहलाती हैं। अब यहां मैं लिख रहा हूं सबसे पहले हाइपोवेसल, सॉरी हाइपोफाइसिस। देखो हॉस्टीरियल सेल जो है इसका आपको कार्य मालूम है कि इसका काम क्या होगा, चूषकांग का निर्माण करना, ठीक, या ये चूषकांग कहलाती हैं। दूसरा हाइपोफाइसिस, हाइपोफाइसिस जो होती है ये हाइपोफाइसिस किसका निर्माण करेगी, मूल गोप का या रूट कैप का निर्माण करेगी, मूल गोप या मूलांकुर शीर्ष का निर्माण करती है। क्या लिख दें, मूलांकुर शीर्ष, शीर्ष तथा मूल गोप का निर्माण करेगी। मूलांकुर शीर्ष और मूल गोप। देखो कोई भी जड़ होती है ना, तो जड़ का जो शीर्ष भाग होता है इसका निर्माण कौन करेगी, हाइपोफाइसिस सेल करेगी। और इसके ऊपर जड़ों का जो शीर्ष भाग होता है जहां विभज्योतक ऊतकों की संख्या ज्यादा होती है, वहां पे क्या होती है, एक पतली परत चढ़ी हुई होती है जिसको हम रूट कैप के नाम से जानते हैं।
और कैप का काम होता है सुरक्षा करना। जड़ें जो होती हैं जैसे जमीन में प्रवेश करती हुई जाएंगी तो मिट्टी के कणों से घर्षण होगा, तो उस घर्षण से बचाने के लिए, जड़ों के शीर्ष भाग को बचाने के लिए उनके ऊपर रूट कैप होती है। और रूट कैप या मूल गोप का निर्माण किससे होगा? हाइपोफाइसिस कोशिकाओं से होगा, हाइपोफाइसिस की सेल से होगा। दो मिनट की बोल दो, दो मिनट क्लास चल रही है फिर। अच्छा, दूसरा है इसके बाद में हाइपोफाइसिस के बाद में ये नीचे वाली चार कोशिकाएं जिनको हाइपोवेसल सेल के नाम से जानते हैं, हाइपोवेसल सेल। और तीसरी है एपीवेसल सेल। इनके मुख्य काम ध्यान रखना। देखो हाइपोवेसल सेल जो है इसका काम होता है बीज पत्राधार, बीज पत्राधार और मूलांकुर का निर्माण करना, मूलांकुर, ठीक है। और एपीवेसल सेल जो होती है इसका काम होता है हाइपोकोटाइल, सॉरी, बीज पत्रों पर एक, बीज पत्रों पर एक और प्रांकुर का निर्माण करना, ये काम होता है इसका। तो यहां तक की जो वीडियो है ना वो आप लोग ध्यान रखना कि इसके अंदर कौन सी सेल का क्या काम होता है, ये चीज पूछी जाती है आगे। ये इतनी लंबी चौड़ी भाषा राजस्थान बोर्ड के जो एग्जाम है उनमें नहीं आएगी, लेकिन वहाँ ये छोटी छोटी चीज़ें जो हैं ये आपसे पूछी जाएंगी, तो इनका आप विशेषतः ध्यान रखना, ठीक है। और यहाँ से आगे का जो भी पार्ट है वो हम लोग अपनी नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। और अगली वीडियो आपके लिए जो मिलेगी वो लघु बीजाणु जनन से संबंधित जो क्वेश्चन आए थे उनकी मिलेगी आपको। जिन बच्चों के लिए क्वेश्चन भेजे हैं या जिन्होंने मांगे हैं उनके लिए उनके सॉल्यूशन मिल जाएंगे, ठीक है। धन्यवाद।